आज किस वीडियो में बात करेंगे बीए थर्ड समस्टर के हिंदी गद्ध के most important question and answer के बारे में जितने भी आज किस वीडियो में question होने वाले सारे के सारे MCQ यानि की objective question होने वाले हैं क्योंकि आप सभी के जानकारी के लिए बता दिये ये जो वीडियो है जिन भी छात्रों की परिच्छा हिंदी गद्ध की होने वाली है और वो थर्ड समस्टर के हैं ठीक है और चाया उनका subject major हो या फिर minor हो दोनों छात्रों के लिए महात्पूर ये दिमाली जी आपका हिंदी गद्ध में ठीक है तो तब भी आपके लिए वीडियो महात्पूर है ठीक है तो कुल मि वह से ठीक है छात्रों के लिए महात्पूर है ठीक है क्योंकि भाई हिंदी तो हिंदी ही होता है ठीक है तो चली सुरू करते है सबसे पहले आज किस वीडियो का प्रशन है बिया कि आधुनिक काल के लिए इनमें से कौन सा नाम है जो नहीं दिया गया है ठीक है बाकि सभी हैं ज्यान से सुनेंगे तो वह समाजिक काल बाकि जितने भी आपर आप्शन देगें यह सब इसके नाम देगें आधुनिक काल के लिए ठीक है लेकिन समाजिक काल यह नाम नहीं दिया गया है ठीक है इसलिए उत्तर रिश्का हो जाएगा अप्शन नमबर सा आज कि वीडि होँन है कि हिंतिगध की प्रथम रचना ठीक है चंद चंद बरनन की महिमा के रषनाकार कौन है तो समय हूओत करें जि क्या दो popular question कई बार repeated है अगला प्रशन कहीं रहा है कि 252, 251 थीक है 251 या फिर 251 की वारता तथा 84, 251 की वाता थीक है यहां पर वाता और वारता की रचेता कौन है थीक है यानि कि 252, 252 और 84, 251 की रचनाकार कौन है तो उसके रचनाकार गोकुल ना थे बहुत ही popular कई बार पेच्छा हम repeated question है तो ध्यान रखेंगे ठीक है अगला भी कई बार पर इच्छा में आ चुका question है ध्यान से सुनेंगे लिखा है कि स्रंगार रस्मंडल गरंथ के रचेता कौन है बहुत ही popular question है ठीक है यह आगर आगे competition के एक्जाम की तैयारी भी करेंगी न तो उसके लिए भी पूंड प्रशन है ठीक है तो याद रखेंगे बहुत ही popular question है शहित्तर उसका हो जाएगा ठीक है बिठल नाथ जी है ठीक है याद रखेंगे स्रंगार रस्मंडल जो गरंथ है उसके रच्टनाकार या फिर रचेता है बिठल नाथ जी ठीक है बहुत ही popular बहुत ही रच्टनाकी है ठीक है ठीक है यह किस चन में इसकी रच्टनाकी है नाभादाश जी ने वह आपको बताना है ठीक है तो यहाँ पर कई सारे आपको option है इसमें ध्यान लखना है 1603 यही सही उत्तर हो जाएगा 1603 इस भी में अश्टायाम की रच्टना हुई है किसके द्वारा नाभादाश के द्वारा ध्यान लखनेंगे ठीक है पर यह अगला प्रस्टने कहे रहा कि प्रेम सागर की रच्टना किस लेखक ने हिंदी में की है प्रेम सागर एक रच्टन अगला प्रस्टन है कि भासा योग वशिष्ट का रच्टना काल इनमें से क्या है यानि कि भासा योग वशिष्ट ठीक है एक ठीक है करत का नाम है एक रच्टना का नाम है और यह जो रच्टना है वो किस काल की है यह आपको बताना ठीक है तो कई सारे आपसंदियेगे इन रचित किफ रचित का दूफरा नाम है इन आपसरों में से तो बहुत ही popular question यह याद रखेंगे काफी helpful है कई बार पैसे हम repeated है तो ध्यान रखेंगे रानी केतकी की कहानी जो है इसका रानी की केतकी की कहानी ठीक है रानी केतकी की कहानी को आप लोग उद्धान चरित नाम भी तो ये भी कभी कभी question आ जाता हमेशा तो नहीं आता लेकिन कभी कदर आ जाता तो याद रखेंगे इसको भी आप सभी ठीक है तो सही उत्तरिश्का हो जाएगा option number ठीक है आ सदल मिस्र ठीक है हिंदी गद्र का सूत्र पात्र कपसे माना जाता बहुत ही popular बहुत ही top label का क्यो माननी तो इस बात को ध्यान रखेंगे लेकिन जो ज्यादा मानने है वो मैं आपको ज्यादा मतलब के हिंदी गद्रू पात माना जाता अफ़ारस सो एस ही trem CS । यह ज्यादा पॉपलर में आया ज्यादा मतलब कि लोगों ने इस पर अपने टिप पड़ी दिया है ठीक है कि यह सही है अगला प्रशने के भाईया राजा भोच का सपना एक रशना है इसके रशनाकार कौन है यह कोश्चन 22 और 23 के ससर में पूछा गया था पिछले साल ठीक ह तो इस प्रशन का सही उत्तर हो जाए अप्शन नमबर सा राज स्यूपर साथ सितारे हिंद ठीक है इन ही की यह ठीक है रशना है ठीक है याद रखेंगे अगला भी कोश्चन पिछले ही साल पूछा जा चुका है 223 के ससर में कि हिंदी नई चाल में ढ़ली किस ने कहा था त इन ही के नाम से भारत्य टीक की स्टार्टिंग होई है या पिर उसका नाम पढ़ा है ही याद रखेंगे अगला प्रशन है व allow네 की भासा योग वसिश्ट रशना किसकी है एक रशना है जो कि इसका नाम है भासा योग वसिस्ट जो कि ये प्रशन 2023-2023 के सिसन ब्यानी के पिछले फाल पूछा जा चुका है ठीक है तो इस बार भी एस्पेक्टेशन है कि आ सकता है ठीक है तो इसके जो रशनाकार है वो है राम परसाद निरंजनी ठीक है जी बहुत ह अगला बहुत ही महात्पूर बहुत ही गैरेंटी वाला कोश्चन है आपको जर्णली वैसे भी आपको जानना ही चाहिए कि 100% वाला कोश्चन वही है यह कि आदुनिक हिंदी गद्द का प्रवर्तक किसे माना जाता है बहुत ही कई बार पर इच्छा हम रिपीटेड हमेशा आने वाला कोश्चन जर्डली कॉमन सिंपल ठीक है तो यह प्रशन का उत्तर आपको जानना वैसे जरूरी आप सभी काफिच हात्रों को मालूम भी होगा इसके बारे में कि आदुनिक हिंदी गद्द के प्रवर्तक का नाम है भारतेंद हरिश्चन जी को माना जाता है ठीक ह और कुछ बिद्द्वान और कुछ कभी हैं वो कुछ अन्य लोगों को भी मानते हैं इस बात को ध्यान लखेंगे लेकिन ज्यादा जो पुष्टी हुई है ज्यादा लोगों ने जिसको कहा हुए भारतेंद हरिश्चन जी ठीक है अगला प्रसने कि हमारे मत में हिंदी और दो बोली न्यारी न्यारी हैं उक्त कथन किसका है किसी ने ये बात कहिए कि हमारे मत में हिंदी और और दो दो बोली न्यारी न्यारी हैं ये 2223 में पूछा गया प्रसने ये जो कहा गया है पंक्ति या फिर ये जो कथन है ये किसके द्वारा भाया कहा गया है तो ये कहा गय याद रखेंगे राजा लचमर सिंग के द्वारा बहुत ही महात्पूर्ण प्रशन है यानि कि बानंबर से उत्तर होगा अगला प्रशन है कि भाईया जॉन गिल क्राइस्ट हिंदी भाफा के लिए किस लिप के पच्छ पती थे तो ये भी महात्पूर्ण सावित हो सकता आप के एक्जाइम के लिए क्योंकि 2022-2023 के सेशन में भी कोशिन पूछा गया था रोमन लिप के ठीक है जॉन गिल क्राइस्ट है जो की प्रमुक बिद्वान है इन्होंने हिंदी भाफा के लिए किस लिप की पच्छ पती थे मतलब कि लिप कोई ज्यादा इंटर्स रखते थे उस पच्छ में थे तो उसका नाम है रूमन लिप मैं देंने बहुत ही पॉपलर कॉश्च है अगला है और इपको भी लिप कोलेज की इस्थापना हूई थी किस सन में हूई थी तो याद रखेंगे कि जो फॉर्ट विल्यम कोलेज की स्थापना है वह आठठारा सोस्वी मे में ठिक है पन्डेतवूप एवं पूर्वी सब्दों का प्रियोग है subscribe इसे लेखक है कौन से रश्चनाकार है जिनके भासा में पन्डेतवूप एवं पूर्वी सब्दों का प्रियोग किया गया कौन से कभी तो उनका नाम है सदाश शुखलाल जी इनहीं की रश्णाओं में इनहीं के जो भासा है वो इस परकार की है ठीक है अगला बहुत ही पॉप्लर कोईश्चन जो की 2223 में पूछा भी गया है कि इंसा अल्ला खां की रश्णा मैंने भी मैं आपके जानकारी के लिए बता दू यह यह मैंने जब जब भी देखा प्रश्ण हिंदी कर देखा अब्जेक्टी वाला फिर सब्जेक्टी हो उसमें इन्सा अल्ला खां फिर जड़ा कोईश्चन पूछा जाता है ठीक है तो यह पॉप्लर कोईश्चन के अंदर गदा आता है इसको जो धान देंगे ठीक है तो इ हिंदी कहानी का विकास कब से माना जाता है या फिर कब से मानना उचित है ठीक है तो इसके भी अलग-अलग विद्वानों के नुसार अलग-अलग कभी के नुसार अलग-अलग मत्भेत है ठीक है तो ज़्यादा जो मत मिला है जो ज़्यादा पॉपलर्टी मिली है उसके ब सबसे पहले हिंदी की उसका क्या नाम था यह प्रशन कह रहा है ठीक है इस बात को ध्यान रखेंगे लेकिन जो सबसे पहली फस्ट कहानी जो मानी जाती है और जो यह फस्ट कहानी है हिंदी की इंदुमती के लेखक किस्टे भीया इसको लिखी यह भी आपको जाड़ना जुरूरी है ठीक है तो इसको लिखने वाले हैं ध्यान से सुनेंगे बहुत ही पॉप्लर कोश्चन है चल कि इंदुमती है इसका प्रकासन पहली बास सरव स्थि पत्रिका में लीकिन जी सबसे पहले सर सरस्थि पत्रिका में घ्यान कर प्रकासन हुआ तो सही उत्तर इसका हो जाएगा option number एक मिनिट हाँ इसका सही उत्तर हो जाएगा option number 1900 उसी में उसी सन में इसका आविर्भा हुआ उसी सन में ये पत्रिका में इसका प्रकासन हुआ ठीक है अगला प्रशने की 11 वर्ष का समय कहानी के लेखक कौन है एक कहानी जिसका नाम है 11 वर एक कहानी के लेखक के नाम बताना है तो इस कहानी के लेखक का नाम है लाला भगवान दीन जी अगला प्रशन है कि इन में से कौन सी कहानी चंद्रधर सर्मा गुलेरी की है ठीक है तो यहां पर दी गई सभी जो रशनाये हैं वो चंद्रधर सर्मा जी की इसलिए सभी हो जाएगा अगला प्रशन है कि प्रेम चंद्र पूर्ब हिंदी कहानियों में स्रेष्ट कहानी कौन सी यानि कि जो पहले की कहानिया है प्रेम चंद्र जी की उसमें सबसे स्रेष्ट कौन सी है चले उसके बारे मताना है तो वह है उसने क हाँ यह कहानी से ciao कि पुर्भ गा법 की पहली हिंदी कहानी का क्या नाम था बहुत wholly प्रेम चैंकर जी के जो कहानी थी उसका नाम था to पन्च परेमेसर जिसके बारे में साइद पढ़ा भी होगा छाथ 2000 पर-8 उनलां सितिए ऐनी के जीवन की जो अंतिम कहानी थी, वो कौन से थी, जिन्होंने लास्ट में लिखा, उसका नाम है कफन, कफन जो है प्रेमचंद जी की अंतिम कहानी है, ठीक है, अगला प्रश्ण बहिया कही रहा है कि इन में से कौन सा निबंदकार भारतेंद युग का है, ठीक है, तो प्रताप नरायन मिफ् जाती है, ठीक है, तो इस प्रश्ण का से उत्तर हो जाएगा, आप्षिन नमबर 1873 से उर्नेशो इस्वी के मद्ध मानी जाती है, बहुत ही पॉप्लर कोश्चिन ये याद रखेंगे, अगला एकी लेवी प्राण, लेवी प्रबंध, ठीक है, लेवी प्राण, लेवी निबंध का संकलन है, बहुत ही पॉपलर कोश्चिन ये थाबित हो सकता है, ठीक है, तो इक बाल मुकंद गुप्ता के निबंध का संकलन है, ठीक है, याद रखेंगे, अगला प्रश्न है कि भाव, पेट, दात, नाक, आदि-निबंध की लेख mockन linkहेगे हैं, जिन में से द अब बहुत फारी यूग जो पढ़ते हैं तो उसका नाम है वो किसके नाम पर पढ़ा है थीक है तो बहुत ही popular question जानना भी चाहिए फ्रेंगा-फ़ैदARD करनं steroids काफे हेलपोल टॉप लिवल का कोश्चन है अगला प्रशन कहई रहा बहिया बेकन विचार रतना वली किसकी रशना है तो यतना महाधपोर नहीं लेकिन प्रशन है तो तर्जान लीजे महावीर प्रसाद दुबेदी जी किये ठीक है अगला प्रशन है कि भाईया इन में से सुनेंगे बहुत सारे कभी हैं लेकिन ये question कहे रहां कि ये दुवीदियुक के कौन से निवंधकार है टीक है तो याद रखेंगे इसमें दिये गए सभी के सभी दुवीद्यू के निवंधकार हैं मादो प्रसाद मिस्र जी भी हैं बाबु स्याम सुंदर दास भी जी हैं और अध्यापक पूर्ण सिंग भी इसलिए सही उत्तर उप्रयोक्त में से सभी या फिर हो सकता कि इन में से सभी ऐसा आपको दिखे तो आपको लास्ट वाला फिलेक्ट करना है ठीक है अगला प्रस्ण है कि गोवर गड़े सहिंता किसके निवंध का शंकलन है ठीक है तो इस प्रस्ण का सही उत्तर हो जाएगा आपसे नंबे चंद्र धर सर्मा गुलेरी जी की ठीक है अगला कि कन्यादान पवित्रता नामक निवंध के लेखक कौन है तो इस निवंध के लेखक है अध्यापक पूर्ण स्थिंग ठीक है अगला प्रश्ण कि रशग्य रह जिसका नाम कवित्हक क्या है ठीक है और यह जो निवंध है ओ किसके दौरा लिखा गया है यह आपको बताना तो स्युत्तर इसका हो जाएगा अप्शन नमबर दा अचार रामचंद सुकुल के द्वारा लिखा गया है अगला प्रेश्ण बैया कि अध्यापक पूर्ड सिंग किसे वर्ग के निबंधकार है तो किस प्रकार के निबंधकार है तो इनकी जो निबंध निबंध है अध्यापक पूर्ड सिंग की उसमें भावातमक यानि कि वी चीज का भाव मिलता है कि बाई किसी चीज का भाव आ रहा है तो सहुत्तर इसका हो जाएगा चिंता मड़ी ठीक है बहुत ही पॉप्लर इनकी निबंध संकलन निबंध है अचार चाले नेश कोश्चन देखते हैं नेश कोश्चन कह रहा है कि यह अचार महावीर प्रसाद दुबेदी ने किसी युक का प्रवर्तन किया है बहुत ही पॉप्लर कोश्चन जानने की कोशिश करेंगे आप सभी ठीक है और हम आपको बता रहे सही उत्तर इसका मैंने इसकी वार पत्रका का दुबेदी जी ने संपादन भार का कब समहला इसके पॉप्लर कोश्चन वैसे और जानना ना जाही है दुबेदी युक की जो समय सीमा है वो अलग-अलग बिद्वाने के सार अलग-अलग कभी के उसार अलग-अलग हो सकती है लेकिन जो ज़्यादा पोष्टी है वो 1900 से 1920 तक रहा है ठीक है दुबेदी युक ठीक है अगला प्रशन में यहा कह रहा है कि माधो प्रशाद मिस्र वह अध्यापक पूरुसिंग किस युक के निबंदकार हैं बहुत सिंपल सा प्रशन से उत्तर हो जाएगा दुबेदी यूक के कांशे तो दुबेदियुक्य जो निबंधकार है उनका नाम है चंदरदर्सरमा गुलेरी जी weiß obligation कि रसंग्जन किसका निबंध संग्रा है तो रसंग्य रंजन जो निबंधकार प्रशाद दुवेदी जी का यह सहिथार होजाएगा। याद रखें कई बार प्रश्ण आhetto टीक है। अगला कुश्चन कही रहा है कि हिंदी निबंद के विकास का दुवेदी युग काउन सा चरण है। कि हिंदीन निबंद के विकास का दुवेदी यूग कौन सा चराण है पहला दोसरा तीसरा चोथा कौन सा तो सही उत्तर इसका हो जाएगा अप्शन नमबर खा दोसरा है ठीक है अगला एक दुवेदी यूग में किस तरह के निबंदों की रशना अधिक हुई है बहुत में घ्रत किया है ठीक है सही उत्तर हो जाएगा चार भागों में और फिर पिर चार ब्लाद ठीक है अगला कि कभी करतबं निबंद के पहले भाग का क्या सीरशक है ठीक है तो चलिए कमेंड 6 त उसका माम lives वह जुरूर बताया करीं ठीक है तो यह चंछन निककानमर अगला अगला है कि जो कुछ छंदों में कहा जाता हुआ क्या कहलाता है तो जो कुछ भी छंदों में कहा जाता है वो पद्ध कहलाता है ठीक है याद रखेंगे दुवेदी के अनुसार कभी को किस तरह की भाफा लिखनी चाहिए यानि कि दुवेदी जी ने कहा कि भईया आपको किस प्रकार की महाफा लिखनी चाहिए या फिर इनके नुसार किस तरह के तो याद रखना है कि दुवेदी जी ने कहा कि जो कभी है उसको जिस भासा के यूज करना चाहिए पिर जिस भासा में रश्णायर लिखनी चाहिए वह तिक एफाहजा से समझने योग है मतलब कि आफाने कुछ नियम कानून होते है जिसको ध्यान में रखकर ही उस चीज को किया जाता है दुवेदी जी के नुसार कविता का प्राण क्या है इन आप्सनों में से तो दुवेदी जी ने कहा कि भाया कोई भी माली जे कविता है तो उसका जो प्राण है वो है सोरस्य ठीक है ये किसी का प्रान्ट होता है अगला है दिवीदी जी के नुसार कविता का विशया कैसा होना चाहिए तो इन्होंने कहा कि ब्हीया हो मनोरंजग भी होना चाहिए तर्या धी segu तो आगे जितने भी प्रश्ण दिये गए हैं उनमें उसके सामने उसका उत्तर भी लिखा है जैसे कि अचाहर राम चंद्शुक्ल का समय कब से कब तक है ठीक है तो अठाराफ अचाहर राम चंद्शुक्ल ने किन दो पत्रिकाओं का संपाधन किया है तो नागरी लेगे उन सभी का उत्तर उसके सामने लिखा है तो इस वीडियो में करीब करीब मैंने 100 कोईस्टन के करीब इनकिल्यूट किया है जो कि आपके एक्जाम के नजरिये से महात्पोने ज्यादा तो मैं नहीं बोलूँगा कि सारे कोईस्टन आएंगे लेकिन कुछ कोईस्टन जरूर आपके एक्जाम में देखने को बिलेंगे जो आपके के लिए काफी हल्पल सावित होंगे ठीक यह पूरी के पूरी पीडिया आपको हम टेली वाट्सप पर प्रवाइड करा देंगे तो वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा मिलते हैं को नए वीडियो में जैहिंद प्लाइड गयो CA डड़ आपके मिलते में प्लाइड वि cyclake डिया आपके करेंगे जैहिंद आपके मिलते हैं